नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोग का स्वागत है। मेरे एक फॉलोअर की रिक्वेस्ट पे कि बजट एक फरवरी को आ रहा है, तो वो जानना चाहते हैं कि बजट कैसा होगा। हालांकि एक तारीख को ग्यारह बजे पता लग जाएगा बजट क्या आ रहा है और वहाँ से काफ़ी कुछ रास्ता साफ हो जाता है एक साल के लिए। लॉन्ग टर्म में इसका बहुत असर पड़ता है। ग्यारह बजे एक फरवरी को क्या बजट आने वाला है, ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है। तो मेष लग्न रहेगा उस समय जब ये बजट आएगा, और मेष लग्न की कुंडली है, लग्न में स्थान खाली है, दूसरे घर में राहु, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां घर खाली है, आठवें घर में केतु, नौवें घर में मंगल और शुक्र, दसवें घर में शनि, सूर्य, चंद्रमा और बुध, बुध यहाँ वक्री है, और ग्यारहवें घर में गुरु और बारहवां घर खाली है। तो दरअसल क्या हो रहा है कि बजट के समय जो ग्रहों की स्थिति है वो राहु केतु एक्सेस में है। मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि बजट की जो तैयारी होती है वो एक दिन में नहीं होती, दो महीने से तैयारियां शुरू हो जाती है। और बजट बनाने के लिए Finance Minister को सपोर्ट करने के लिए पूरी मिनिस्ट्री रहती है और प्लानिंग कमीशन जिसको हम नीति आयोग बोलते हैं वो पूरा वर्कआउट करता है, पूरी स्टडी होती है और काफ़ी लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं। और बाद में ये बजट जो होता है वो प्रधानमंत्री को दिखाया जाता है कि ये बजट बन रहा है। फिर प्रधानमंत्री जो होते हैं वो अपने हिसाब से भी उसको मॉडिफाई करते हैं, चेंज करते हैं। हम एस्ट्रोलॉजर जो होते हैं वो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली जो बजट पेश हो रहा है उसमें क्या आएगा, तो हम लोग वो टाइम लेते हैं कि जिस टाइम पे वो बजट आ रहा है और उसकी प्रिडिक्शन हम लोग करते हैं कि ऐसा ऐसा होगा, जबकि तैयारी दो महीने पहले से शुरू हो जाती है। लेकिन जब मैं यहाँ पे देखता हूँ कि जो बजट टेबल पे रखा जाएगा उसके बारे में astrologically पहले से प्रिडिक्ट करना, क्योंकि बजट जो है वो बड़ा कॉन्फिडेंशियल होता है, उसको आप आ, समझ नहीं सकते और उसको बनाने वाले लोग जो रहते हैं वो आप ये मान के चलिए कि कम से कम दो हफ्ते बंद क्लोज डोर रूम में रहते हैं, बाहर नहीं निकल सकते वो लोग, कि इन्फॉर्मेशन लीक नहीं कर सकते। डेटा वो लोग कलेक्ट करते हैं इंडस्ट्रीज से, लेकिन अंदर क्या खिचड़ी पक रही है वो आदमी को पता नहीं सकते। लेकिन astrology काफ़ी कुछ इशारा कर देती है और वही इशारा मैं आपको करने जा रहा हूँ। मेष लग्न जो है काल पुरुष की पहली राशि बोलते हैं और उसका स्वामी नवे घर में चला गया, मतलब मंगल गुरु की राशि में बैठा हुआ है और शुक्र के साथ में बैठा हुआ। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो बजट आएगा तो उसकी बहुत आलोचना होगी, बहुत क्लियर है, लोगों को बजट पसंद में नहीं आएगा क्योंकि मंगल शुक्र से पीड़ित है। लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि जो कॉस्मेटिक इंडस्ट्रीज़ है, जो ग्लैमर रिलेटेड इंडस्ट्रीज़ होंगी, वो इस बजट से काफ़ी खुश रहेंगी। लेकिन जो गृहिणियाँ होंगी, जिनको किचन चलाना होता है, वो जाके कहीं ना कहीं उनको प्रॉब्लम्स होंगी। और मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट बजट में जो चीज़ बोलती है, साल में कभी भी ऊपर नीचे कर सकती है। आपने देखा होगा कि पेट्रोल, डीजल, गैस की कीमतें जो होती हैं वो आउट ऑफ द वे जाके ये लोग बढ़ा देते हैं और आउट ऑफ द वे जाके नीचे कर देते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली उनको हम लोगों की जेब से पैसा निकाल के और देश को चलाना होता है। हालांकि यहाँ पे भी बहुत भ्रांतियाँ हैं, कभी उसके बारे में फिर कभी चर्चा करेंगे कि एग्जैक्टली होता क्या है। तो चंद्रमा की महादशा में ये बजट आपका आ रहा है और चंद्रमा फोर्थ लॉर्ड है, लेकिन अमावस्या में फंस गया, मतलब अमावस्या के दिन आपका बजट आ रहा है। और सूर्य, शनि, चंद्रमा और मरकरी दसवें घर में साथ बैठे हुए हैं। बुध वक्री है, तो देखिए देश में चुनाव भी होने जा रहे हैं पांच राज्यों में, और ये बुध वक्री है तो कहीं ना कहीं एक इशारा करता है कि आगे आने वाले जो चुनाव है दस फरवरी से लेके और मार्च तक, एक महीने का जो दौर होगा, ये बजट उनको भी ध्यान में रख के बनाया जाएगा। आगे जाके देखें कि आम जनता के लिए क्या है, पांच राज्यों में चुनाव को हम अलग कर दें तो बाकी लोगों के लिए ये बजट कैसा होगा। तो मैं ये बताना चाहूँगा कि ये बजट कहीं ना कहीं फोकस होगा किसानों के लिए, दूसरा स्टार्टअप के लिए, जो नए बच्चे लोग यदि कुछ काम करना चाहें उनके लिए बहुत अच्छा होगा। और इसका एक बहुत बड़ा पोर्शन जो है वो हेल्थ केयर के लिए रहेगा। इसका मतलब ये हुआ कि हेल्थ इंडस्ट्रीज़ जो होंगी वो काफ़ी स्कोप रहेगा उनको बजट में, खासतौर से कोविड और कोविड का जो रिलेटेड जो मेडिसिन्स हुई हैं उनको ध्यान में रखते हुए। इसके बाद इंश्योरेंस सेक्टर पे ये गवर्नमेंट काफ़ी फोकस करेगी। और चूँकि जुपिटर जो है वो शनि के राशि में बैठा हुआ है और अभी भी जो एक मेन मुद्दा था 2014 का कि ब्लैक मनी से रिलेटेड, ब्लैक मनी आजकल जो है वो प्रॉपर्टी में कन्वर्ट हो गई है, तो कैसे प्रॉपर्टी की की लिस्टिंग करेंगे आधार कार्ड से, मैं समझता हूँ उसके बारे में कहीं ना कहीं कुछ इशारा आएगा। और ये 2024 का लोकसभा चुनाव के पहले एक तैयारी रहेगी 2022 और 23 में ब्लैक मनी से रिलेटेड। बैंक फ्रॉड जो होता है उसको लेके काफ़ी कुछ गवर्नमेंट कुछ अपना प्लान करेगी। मतलब ये हुआ कि Banking सेक्टर में आगे चल के काफ़ी चेंज होने वाला है। और ख़ासतौर से मुझे ऐसा लगता है कि कुछ बैंकों को सरकारी बैंकों से जोड़ा जाएगा और कुछ बैंकों का निजीकरण भी होगा इस कुंडली के हिसाब से, ऐसा Finance Minister कुछ कह सकती हैं। और ओवरऑल हम यदि इकोनॉमी की बात करें तो मुझे इस बजट से बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं लगती, क्योंकि सरकार का फोकस जो है ना किसी और एंगल पे रहेगा। बट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, मतलब रोड के लिए और रेलवे के लिए बजट में काफ़ी उम्मीद रहेगी, ऐसा ही मान के चल, मैं मान के चल रहा हूँ। किसानों के लिए देखना है कि क्या खुशखबरी आएगी, और जब ये किसानों के लिए आएगी तो पूरे देश के किसानों के लिए आएगी। तो मरकरी का वक्री वक्री होना कहीं ना कहीं आगे चल के मुझे बताता है कि जो एग्रीकल्चर इंश्योरेंस की बात है वो भी इस बजट में कहीं ना कहीं नज़र आएगी। और मंगल और शुक्र का जो कॉम्बिनेशन है वो ये बताता है कि अगले एक साल में एग्रीकल्चर को कैसे टेक्नोलॉजी से जोड़ेंगे, उसमें भी कुछ नया प्रावधान रहेगा। मैं एक चीज़ और देख रहा हूँ इस बजट में कि जैसे इस देश में काफ़ी मल्टीनेशनल्स कंपनी काम कर रही हैं, ख़ासतौर से अमेज़ॉन हो गया, गूगल गूगल बताना चाहूँगा कि इस कंट्री में हज़ारों करोड़ का बिजनेस कर रहा है। उबर आप देखिए उन्होंने काफ़ी काम कर रहे हैं, मतलब पूरे देश में आप देखिए मल्टीनेशनल कंपनियां इस समय छा गई हैं। तो ये भी एक कारण है कि जो हमारे जो लोकल इंडस्ट्रीज हैं ख़ासतौर से इन सेक्टर्स की, मेरे को ऐसा लगता है कि सरकार कहीं ना कहीं जाके उसके बारे में भी कुछ प्रावधान रखेगी, क्योंकि इसमें कोई दो राय नहीं है कि इन मल्टीनेशनल कंपनी के आने के बाद लोगों को रोज़गार तो मिला है, लेकिन बहुत बड़ा क्षेत्र जो है ना वो बेरोज़गारी से जूझ रहा है। और सरकार को देखना होगा कि अब जबकि गवर्नमेंट जॉब्स ना के बराबर हैं, लिमिटेड है, मुट्ठी भर है, और एक बहुत बड़ा युवा जो है वो बेरोज़गार है, तो अब ये देखना है कि सरकार इसके लिए क्या प्रावधान करते हैं, क्योंकि ये बजट इशारा कर रहा है कि कहीं ना कहीं जो यंग लोग हैं उनके लिए कुछ, युवा वर्ग है उनके लिए कुछ सरकार करेगी। तो एक सामान्य बजट रहेगा, बहुत ज़्यादा मुझसे उम्मीद नहीं कर सकते हैं। और लेकिन जो बच्चे जिनको स्टार्टअप करना है, किसान जो एक साल धरने में बैठे थे, उनके लिए काफ़ी कुछ इस बजट में रहेगा। और ख़ासतौर से हेल्थ वालों के लिए भी, हेल्थ इंडस्ट्रीज़ को भी जो उनका टारगेट था वो और अच्छा तरह से पूरा हो जाएगा। नमस्कार।